ਮਾਈਕ ਦੇ ਦਿਓ ਨਾ ਯਾਰ। ਓ ਇਹਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਓ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਮਾਈਕ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਮਾਈਕ ਪਿਆ। ਓ ਇਧਰ ਆ ਨਾ। ਇਕਬਾਲ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਇਹਦਾ? ਇਕਬਾਲ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਇਹਦਾ? ਇਰਫਾਨ ਨਜ਼ੀਰ ਕਾਰਵਾਈ ਤੇ ਗੱਲ ਆ
अपना
ਓ ਯਾਰ ਉਹਨੂੰ ਗੱਲ ਤੇ ਕਰਨ ਦਿਓ।
चलो सर, ये बताएं कि रात भी आपके घर के बाहर खड़े रहे हैं और मर्जर की बातें हो रही हैं, शायद प्री मेच्योर हैं और इमरान खान ने भी इंदिया जाहिर किया है। क्या पार्टी मर्ज करने का अंदाज़ा का आपका इरादा है? और चौधरी शुजात साहब ने कल एक आपको नोटिस भी दे दिया है, तो अब आप पार्टी में मर्ज हो जाएंगे या नई पार्टी रजिस्टर करेंगे?
नहीं नहीं, कोई मर्ज मुर्ज वाली बात नहीं है। अभी तो हम मुशावरत जारी है। ये पहली दफ़ा इमरान खान साहब ने दावत दी थी मोनिस को, फिर मुझे भी कहा कि आप सदर बन जाएँ पार्टी के, लेकिन अभी हम इसके ऊपर कोई हतमी ना राय कायम हुई है ना फैसला हुआ है। इनको पहले ही तकलीफ़ शुरू हो गई है कि जी के इनको पार्टी से हम नोटिस दे रहे हैं और वो मौका ही नहीं इंशाल्लाह आएगा, क्योंकि अभी सभी ने कल कहा है जितने हमारे दस के दस इलेक्टेड लोग हैं और दूसरे भी हमारी पार्टी के अहदेदार कि भाई हमें पहले अपने हलके में जाके लोगों से मशवरा करना है, मुशावरत करके उसके बाद हम बताएंगे।
चौधरी साहब, आपने जो निगरान वज़ीर आला के लिए तीन नाम पेश किए थे गवर्नर साहब को, उस पर मुस्लिम लीग नून की जानिब से ख्वाजा आसिफ का ये मौक़िफ़ सामने आया कि नासिर सईद खोसा जो है उनसे उन्होंने भी राब्ता किया, लेकिन वो मुत्तफ़िका तौर पर निगरान वज़ीर आला बनने के लिए फ़िलहाल तैयार नहीं है। ये मौक़िफ़ उनका था। दूसरा, आप काफ लीग से राहें जुदा करने की कोशिश आपकी हो रही है। इमरान खान को आपने कहा कि वो आपके लीडर हैं। क्या चौधरी शुजात के अंदर वो सियासी फ़हम और फरासत कम हो गई है या उनके पास सियासी दाव पेच कम हो गए हैं जो आप उनको छोड़कर इमरान खान की तरफ जा रहे हैं?
पहले तो ये है कि आपने जो बात कही है, देखिए मेरी बात सुने, ये फ़ैसले जो हैं ये तो पार्टियां बैठ के अपने साथियों के साथ करती है और इमरान खान साहब नो डाउट हमारे लीडर हैं, उन्होंने मुझ पर इतमाद किया और इतनी उनकी बड़ी पार्टी है माशाल्लाह लाहौर में, पाकिस्तान में, तो उन्होंने मुझे वज़ीर आला इलेक्ट कराया, तो मैं कैसे उनका एहसान भूल सकता हूँ।
अच्छा चौधरी साहब, ये बताइएगा कि अब कराची में आपने देख लिया कि जमात इस्लामी जो है वो पीपल्स पार्टी को पछाड़ गई है और साथ साथ उनके जो अब तहरीक इंसाफ है, तो आप क्या समझते हैं कि कराची में क्या सूरत हाल होगी और उसका असर क्या मुल्क के आइंदा इलेक्शन में भी नज़र आ रहा है आपको कि वही सूरत हाल जो है अब no no P T peoples party की बाकी सूबों में भी यही सूरत है?
उसमें मेरी बात सुने कि ये जो आप कह रहे हैं ना कराची के जो इलेक्शन है उसके ऊपर अब तो ज़ाहिर है बल्दियाती इलेक्शन जोड़ तोड़ का इलेक्शन है और समझदारी से चलने का इलेक्शन है, उसमें प्लेयर भी काफ़ी हैं। हो सकता है जो जमात इस्लामी है वो कभी नहीं चाहेगी कि वो पीपल्स पार्टी के साथ नथी हो और वो चाहेगी तो दूसरे नंबर की जो पार्टी आई है वहाँ इलेक्शन जीत कर पीटीआई, उनके साथ वो राब्ते में भी हैं और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो सही फ़ैसला करेंगे।
अच्छा चौधरी साहब
और वहाँ ये कोई नहीं फ़र्क पड़ता, तीन नाम अगर हमने दिए हैं ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एक अगर नहीं आना चाहता तो किसी को फोर्स नहीं किया जा सकता। लेकिन उनकी उनके उन, उन्होंने जो तीन नाम दिए थे उसमें जो जस्टिस रिटायर्ड ख्वाजा ख्वाजा सईद साहब हैं, उन्होंने भी इनकार किया है, तो उसका फ़र्क नहीं पड़ता।
अच्छा चौधरी साहब, ये ये फरमाइएगा कि इस वक्त जो पंजाब की सियासी सूरत हाल है, 300 से ज़ायद नशिस्तों पर इलेक्शन होना है, असम्बली तहलील हुई है, आज के पी के के वज़ीर आला भी एडवाइस भेज रहे हैं गवर्नर को, ये दो असम्बलियाँ हो जाएंगी, उसके बाद इमरान खान कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी होने या कौमी असम्बली में वापसी का फैसला आज करेंगे। क्या आप समझते हैं कि इतनी बड़ी रिहर्सल जो है ये अलहदा अलहदा होगी? बलोचिस्तान असम्बली है, सिंध असम्बली है, आप क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों में कि इलेक्शन जनरल होगा या अलहदा अलहदा असम्बलियों का होगा?
देखिए, इलेक्शन जनरली होगा, इसलिए कि कुछ चीज़ें अभी पसे पर्दा मुज़ाकराती स्टेज पे हैं और आपको जल्द पता चल जाएगा कि ये हो नहीं सकता, क्योंकि लोगों की डिमांड है और इनको समझ नहीं आ रही बेवकूफ़ों को कि ये डिफ़ॉल्ट कर रहा है। हमारा जो मुल्क है ना, खुदा न खास्ता कहीं ऐसी सूरत हाल ना हो जाए श्रीलंका वाली, तो उसको बचाने के लिए सारे तमाम हल्के सर जोड़ कर बैठे हैं और वो यही फ़ैसला कर रहे हैं आजकल। तो इंशाअल्लाह ताला इनको जल्दी इलेक्शन कराना पड़ेगा और विद इन थ्री मंथ्स इंशाअल्लाह इलेक्शन होंगे। हाँ जी
इस हवाले से आप क्या कहते हैं कि खुसूसी एडवाइस आई है कि एफआईए ने दोबारा कार्रवाई शुरू कर दी है, जबकि नैब वो पर्चे ख़त्म कर चुकी है?
यार, पहली दफ़ा ਹੋਏ ਨੇ ਪਰਚੇ, ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਹਾਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਰਡਰ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਕਰਾਏ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। इंफॉर्मेशन और मियाँ इबरार साहब सेक्रेटरी औकाफ़, नहायत ही काबिल एहतराम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं आप सबका तह दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज सभी की ख्वाहिश थी, मेरी और रासख की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि हम देर कर रहे हैं और इस नेक काम में देर नहीं होनी चाहिए, ताकि ये तमाम फैसिलिटीज़ इस तरीके से की जाएं कि जिसका फ़ायदा जो है ये जो ज़ायरीन आते हैं ये उनको होना चाहिए। और हज़रत अली हजवेरी दाता गंज बख्श के अकीदों अकीदतमंदों की जो मुश्किलात हैं उनको हम दूर करें और मैक्सिमम पार्किंग के हवाले से भी कोई प्रॉब्लम ना हो उनको और उनके लिए आसानियाँ पैदा की जाएं। और इसके लिए प्लाज़ा बनाया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर को भी हम री ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, रीडिज़ाइन कर रहे हैं और टोटल तकरीबन चार अरब रुपए का ये प्रोजेक्ट है और इन ये डीजी साहब दस महीने में हो जाएगा मुकम्मल। हाँ जी, छः आठ महीनों में हो जाएगा। और अभी मैं ये भी ज़िक्र कर रहा था कि जैसे मस्जिद नबी में वो छतरियाँ लगी हुई हैं और मदीने में, वो भी हम यहाँ सेन में मियाँ रशीद साहब कर रहे हैं और गवर्नमेंट जो है ये 25 करोड़ इसके लिए अलहदा हमने एलोकेशन की है ताकि कोई आ, मसला ना हो और इन ये बहुत खूबसूरत। और फिर इसकी आ, हम वहाँ पाक पटन में भी ये छतरियाँ जो हैं वहाँ ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं और वहाँ भी हम सहूलतें दे रहे हैं। और साथ ही साथ मैंने ये कहा है कि जो लंगर होता है इनका, उसके लिए भी ग्रांट दी जाए और उसका क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। और उसके लिए फूड अथॉरिटी को हमने कहा है कि वो अपना परमानेंट ऑफिस एक इधर रखें, तंग ना करें लोगों को, मतलब खाना ही ना बंद कर दें अंदर करके, लेकिन क्वालिटी चेक करें, क्वालिटी होनी चाहिए। और ख़ास तौर पे जो पैदल चलने वाले ज़ायरीन हैं और जो उम्र रसीदा हैं उनके लिए लिफ्टों का भी इंतज़ाम हम कर रहे हैं यहाँ पे भी और पाक पटन में भी। और इसमें एस्केलेटर्स वगैरह लगा रहे हैं ना जी डीजी साहब, है ना? चार लिफ्टें हैं। अच्छा, वो लिफ्टें फिर ओपन तरह की लगाना ना, शीशे वाली जो होती है, ताकि वो बुज़ुर्ग भी होते हैं ना, वो फिर डरते हैं बैठते हैं लिफ्ट में। <clears throat> इसी तरह मैं ये कहना चाहूँगा कि इससे पहले हमने <clears throat> मियाँ असलम इकबाल साहब यहाँ बैठे हैं, हमाद अज़हर साहब भी थे कल साथ, तो हमने जो लाहौर को पैकेज दिया है, टोटल पैकेज जो है ये 20 अरब का है। उसमें से हमने कल जिनके इफ्तिताह किए हैं कोई 15 अरब के करीब हैं वो। और इससे पहले हम दूसरे भी जो प्रोजेक्ट है ताकि लाहौर को हमने ओपन कर दिया है। एक तो शेखूपुरे की तरफ से, एक जो रूडा का जो प्रोजेक्ट है हमारा इमरान खान साहब का जो विज़न है उसके हवाले से वो हमने अलहदा वहाँ रिंग रोड दिया है और वहाँ एक्सेस होगी आसानी के साथ। और फिर मुल्हका जितनी हैं सड़कें, सीवरेज का भी इंतज़ाम मैंने मिश्रा साहब को कहा था और कि भाई ये सेक्रेटरी हाउसिंग भी इसमें शामिल हो और फौरी तौर पे ना साथ साथ ही साइमल्टेनियसली काम कर दिया जाए। जब आपका काम हो रहा हो, ख़त्म होने को तो वो भी साथ साथ हो, तो फिर सारा एकदम जो जब हम खोल लें तो ताकि लोग खुश हों कि हमें कोई अब दिक्कत नहीं है किसी किस्म की इसमें जाने की। और फिर एनवायरनमेंट को भी बड़ा फ़ायदा होता है। इससे पहले ये शेरांवाला फ्लाई ओवर, गुलाब देवी अंडरपास और शेखाम फ्लाई ओवर, ये पहले ही अरबों के जो प्रोजेक्ट हैं लाहौर के लिए, लाहौर को अपग्रेड करने का ये।
शरीफ मामे तो लाहौर के बनते हैं, काम नहीं किया इन्होंने, पैसे नहीं लगाए, बस खाने पीने का प्रोग्राम होता रहा है, जो कि बाज तो आना नहीं इन्होंने, तो ये इसी तरह ही करते रहेंगे। और वहाँ एक स्टेडियम भी मियाँ साहब के हलके में समनाबाद में और शाहदारा में मल्टी लेवल फ्लाईओवर, ये सारे प्रोजेक्ट जो हैं ये हमने किए। बल्कि दाता साहब में जब उर्स होता है ख़ास तौर पे, इसका इंतज़ाम हमें बेहतर करना चाहिए। मैंने देखा है कि उसके दौरान सड़कें भी बंद हो जाती हैं और जो ज़ायरीन हैं जो बाहर से आते हैं, बेशुमार लोग आते हैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, अमेरिका तक से, कनाडा तक से, इंग्लैंड से, यूएई से, इतने लोग आते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी। तो हम जब कि फॉरेन एक्सचेंज वो लेके आते हैं और हमें उनको फैसिलिटेट करना चाहिए उनकी रिहाइश के हवाले से, जब वो दाता साहब आएँ, क्योंकि सारा सारा दिन लोग बात करते हैं, रात को भी बात करते हैं, तो उनको एक किसी किस्म की तंगी ना हो। ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव भी तौर पे भी पॉलिसी होनी चाहिए। और जब ये इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाएगा अपना डीजी साहब, तो फिर इंशाल्लाह हम इस काबिल हो जाएंगे कि एक बेहतरीन तोहफ़ा जो है, इससे बड़ा तोहफ़ा क्या है, दाता साहब की खिदमत जो ज़ायरीन करते हैं उनके लिए, जो आते हैं ज़ायरीन उनको हम फैसिलिटेट करते हैं। आपने देखा नहीं कि मक्का मदीना में जितने भी आए रूलर आए हैं सऊदी अरेबिया के, उन्होंने बढ़ चढ़ के ख़र्च किया है और लोग जो हैं वो खुश होते हैं, जाके दुआ देते हैं। इसी तरह यहाँ भी इनकी दुआएं लगेंगी आपको। और जो दाता साहब की खिदमात हैं हज़रत अली हजवेरी की, वो तो अनगिनत हैं। और जहाँ जो इस्लाम आया है ये मशाइख लेके आए हैं यहाँ इस्लाम। यहाँ ना कोई हुक्मरान आए हैं ऐसे कॉन्कर करके कि उन्होंने इस्लाम फैलाया हो, ना ही मुग़लों ने फैलाया है, ना ही शरीफों जैसे जैली मुग़लों ने इस्लाम फैलाया। ये इस्लाम फैला है अकीदतमंदों की वजह से। और ऐसी हस्तियाँ पाक पटन में जहाँ हैं, यहाँ लाहौर में हैं हज़रत अली हजवेरी, ये इन्होंने काम किए हैं तो इस काबिल हुए हैं कि लोगों को इस्लाम जब इन्होंने कबूल किया और फिर इनके बच्चे भी अब माशाल्लाह, फिर हम भी उसके ऊपर पहली दफ़ा तालीम के हवाले से भी एक यूनिवर्सिटी ख़त्म नबीन यूनिवर्सिटी जो हमने बनाई है। और अभी आप भी जिक्र कर रहे थे कि ये एक सब्जेक्ट के तौर पर भी इंशाल्लाह इसके ऊपर भी रिसर्च होगी और एम फिल लोग करेंगे, उनके लिए एक अच्छा सब्जेक्ट होगा कि ये जो आए हैं यहाँ हज़रत अली हजवेरी साहब जिन्होंने दीन का काम किया, और इसी तरह वहाँ पाकपटन में वहाँ भी दीन का काम जो हुए, इनके ऊपर रिसर्च पेपर लिखेंगे, रिसर्च होनी चाहिए। और ये रखेंगे बाकायदा एजुकेशन में भी कि इनको डिग्री बाकायदा अवार्ड की जाए, ताकि लोगों को पता चले कि दीन का काम जो हुआ है, बेहतरीन तरीके से किया गया। इसी तरह हमारी सबसे बड़ी एक खिदमत करने वाली दीन की जो जगह है, वो रायविंड है। उसमें हमने देखा, उसमें भी डीजी साहब को बड़ा स्वभाव है, माशाल्लाह। इन्होंने बेहतरीन काम किया है, लाइटें लगाई हैं, फिर पेट्रोलिंग पोस्ट बनी है, बेशुमार काम हुआ है वहाँ पे। तो कहने का मकसद ये है कि ये चीज़ें बीस साल के हुक्मरानों ने नवाज़ शरीफ और इन्होंने इस टोले ने, राना सनाउल्लाह जैसे बेवकूफ़ लोगों ने निगलेक्ट की हुई थी। ये तो इस तरफ आई नहीं ना। यहाँ लोगों के पर्चे झूठे, यहाँ लोगों को तंग करना, या उनकी जेबों में हाथ डालना, बल्कि अपने हाथ से ना देना किसी को, ना किसी गरीब आदमी की मदद करना, या उनके बारे में सोचना भी, ये तो उनके करीब से नहीं बात जाती थी। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इमरान खान साहब की हुकूमत और उनकी पॉलिसी के तहत ये सारा दीन के काम का फ़रोग़ का काम हो रहा है और इसको हम जारी सारी रखेंगे। यही हमारा अकीदा है और इसी से ही इस्लाम भी फैला, इसी से ही पाकिस्तान की जो बुनियादें हैं और जो आइंदा आने वाली हमारी कौम है वो मजबूत बन के उभरेगी। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। माइक दे दो ना।